पाखंडी गुरु का पहला लक्षण है गुह्य मंत्र प्रदान करना और झूठे वादे करना। ये सब मुद्दे संस्कृत श्लोक में है, लेकिन मैं सीधा अनुवाद समझा रहा हूं। पाखंडी गुरु का पहला लक्षण है गुह्य मंत्र प्रदान करना और झूठे वादे करना। गुह्य मंत्र देने के पीछे क्या उद्देश्य रहता है? क्योंकि शास्त्रों में ये गुह्य मंत्र जैसा कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। शास्त्रों में जो भी मंत्र है वह सबके लिए ओपन है। इसके बारे में एक घटना है। एक बार एक गुरु अपने शिष्य को मंत्र देकर कहा, इस मंत्र का जाप करने वाला व्यक्ति सीधा भगवान के धाम में जाएगा, लेकिन किसी को बताना नहीं। उसका शिष्य उदार हृदय वाला था। उसने क्या किया, सबसे ऊंची बिल्डिंग पर चढ़कर सभी गांव वालों से कहा, हे गांव वालों, मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं आपके लिए एक ऐसा मंत्र लाया हूं जिसका जाप करने से आप सीधे भगवत धाम जाओगे। ऐसा करके सबको वो मंत्र दे दिया। उस समय गुरु का दूसरा शिष्य वहां था। उसने जाकर गुरु को कहा कि आपके शिष्य ने बहुत बड़ा गड़बड़ कर दिया। गुरु ने पूछा क्या हुआ? उसने कहा आपके द्वारा दिया हुआ मंत्र सबको दे दिया। गुरु ने कहा जाकर उसको बुला कर लाओ। दूसरा शिष्य जाकर बुला कर लाया। गुरु ने कहा मेरी आज्ञा का उल्लंघन करने के कारण तू नरक में जाएगा। शिष्य ने कहा गुरुदेव मैं तो नरक में जाऊंगा, लेकिन इतने सारे लोग हैं वो तो भगवान के धाम में जाएंगे। अगर इतने सारे लोग भगवत धाम में जाएंगे तो मैं नरक में जाने के लिए तैयार हूं। तब उसका गुरु समझ गया कि यह भावना सही है। वास्तव में शास्त्रों को, शास्त्रों में भगवान को प्राप्त करने के लिए कोई गुप्त मंत्र नहीं है, खुला मंत्र है। लेकिन पाखंडी गुरु इसलिए गुप्त मंत्र को गुप्त रखने के लिए कहते हैं क्योंकि अगर शिष्य किसी को कहेगा और सामने वाला शास्त्र का जानकार निकला तो कहेगा अरे ये मंत्र तो शास्त्रों में नहीं है, तो गुरु का भांडा फूट जाएगा। क्योंकि गुरु ने अपने मन से ओम क्लीम श्लीम स्वाहा नाम का मंत्र बनाकर दे दिया जिसका कोई शास्त्र में वर्णन नहीं है। इसलिए गुरु गुप्त मंत्र देते हैं, क्योंकि अगर कोई क्रॉस चेक करने वाला मिल गया तो गुरु का भांडा फूट जाएगा। इसलिए कई गुरु, इसलिए कई बार गुरु कहता है कि अगर किसी को यह गुह्य मंत्र मालूम हुआ तो तुझे इसका फल नहीं मिलेगा। इस डर के कारण शिष्य किसी को मंत्र देता नहीं है। एक बार परम पूज्य राधा गोविंद महाराज कथा कर रहे थे मुंबई में।
उस समय एक व्यक्ति बैठा बैठा एक मंत्र का जप कर रहा था, शिवो अहम शिवो अहम। इस मंत्र का अर्थ है मैं शिवजी हूं, शिवो अहम, मैं शिवजी हूं। परम पूज्य राधा गोविंद महाराज ने कथा के आयोजकों को कहा, शिवजी को बाहर ले जाइए, मेरी कोई योग्यता नहीं है कि मैं शिवजी को प्रवचन दे सकूं। कथा के आयोजक उस कथा से उसको उठाने लगे। उसने पूछा, क्यों उठा रहे हैं? आयोजकों ने कहा, इस मंत्र का अर्थ पता है तुझे? उसने कहा, मुझे पता नहीं है। आयोजकों ने कहा, इस मंत्र का अर्थ होता है मैं शिवजी हूं। उसने कहा, लेकिन गुरुजी ने दिया है, इसको मैं बंद नहीं करूंगा। कहने का अर्थ है कि गुरु ऐसे ही सीक्रेट मंत्र देकर सामान्य लोगों को मूर्ख बनाते हैं। वास्तव में शास्त्रों से मंत्र मंत्र होना चाहिए और आचार्यों द्वारा प्रमाणित होना चाहिए। और ऐसे ठग गुप्त मंत्र देकर झूठे वादे करते हैं कि इस मंत्र से यह फायदा होगा, आपके पास इतना धन आ जाएगा, आप इतने दिन में सिद्धि प्राप्त कर लेंगे, आप भगवान बन जाएंगे इत्यादि झूठे वादे करते रहते हैं। फिर है, अपने शिष्यों को चार नियम पालन करने की आज्ञा न देना। शिष्यों को चार नियम क्यों पालन करना चाहिए? क्योंकि श्रीमद् भागवत में धर्म के चार स्तंभ बताए हैं, दया, पवित्रता, सच्चाई और तपस्या। और चार नियम पालन नहीं करते हैं तो चार स्तंभ टूट जाते हैं। वे चार नियम क्या है? मांसाहार नहीं करना, जुआ नहीं खेलना, नशा नहीं करना और स्त्री संग नहीं करना। ज्यादातर गुरु लोग इन चार नियमों का कड़काई से पालन करने की आज्ञा नहीं देते हैं, क्योंकि ऐसे नियम बताएंगे तो ज्यादा शिष्य नहीं आएंगे, उनके सत्संग में भीड़ नहीं आएगी, फिर गुरु जी का प्रचार कैसे होगा? आप भी कुछ करो, आप कुछ भी करो, लेकिन हमारे सत्संग में आओ। एक बार एक भक्त बता रहा था, ये जगह ध्यान योग के शिविर का पोस्टर लगा था, वो, उसमें लिखा था आप कैसे भी ध्यान योग में आ सकते हैं, कैसी भी परिस्थिति में। तो उस भक्त ने कहा, फोन करके पूछा कि मैं शराब पीकर ध्यान योग में आ सकता हूं? सामने वाले ने कहा, हाँ, आप शराब पीकर भी ध्यान योग में आ सकते हैं। आप सोचिए, आजकल के गुरु कितने शक्तिशाली हो गए हैं, जो शराब पीकर आता है उसको भी भगवान के ध्यान में उसका दर्शन करा देते भगवान का। वाह! परंतु शास्त्र मना कर रहे हैं।
लेकिन आजकल के गुरु शास्त्र से ऊपर उठ गए हैं। फिर है अपने शिष्यों को शास्त्र के अनुसार ज्ञान न देना। बहुत सारे ऐसे गुरु हैं जो कहते हैं कि शास्त्रों को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, अंदर से इनर, इनर रियलाइजेशन, अंदर से अनुभूति करके बाहर निकालो ज्ञान को। गुरु कहता है कि मैं आपको जो ज्ञान दे रहा हूं वो इनर रियलाइजेशन है, ज्ञान अंदर से आना चाहिए। लेकिन अंदर से आने वाला ज्ञान प्रमाणित है या नहीं, उसको क्रॉस चेकिंग कैसे करेंगे? आचार्य कहते हैं कि जो ज्ञान अनुभूति से प्राप्त होता है, अगर वह ज्ञान शास्त्र के विरुद्ध है तो वो वास्तविक ज्ञान नहीं है। कई बार गुरु कहता है कि गीता तथा महाभारत नहीं पढ़नी चाहिए क्योंकि गीता पर युद्ध का फोटो है, ऐसा फोटो घर में रखने से झगड़ा होता है। गुरु ऐसा क्यों कहते हैं? उसका कारण क्या है? क्योंकि गुरु जो ज्ञान देता है, जो उपदेश देता है, वो शास्त्रों में नहीं है। गुरु जी जो बोल रहे हैं वो गीता भागवत में नहीं है, इसलिए गुरु जी का भांडा फूट जाएगा। अगर कोई गीता भागवत पढ़ेगा तो गुरु जी की पोल खुल जाएगी। इसलिए गुरु मना करता है कि शास्त्रों को नहीं पढ़ना है। हम्म, और मेरे अंतर की बात मैं बताता हूं, उसको आप लोग सुनो। इस तरह गुरु शिष्य को अंधेरे में रखते हैं। एक बार गीता प्राथमिक कोर्स में भाग लेने के बाद एक लड़के ने मुझसे कहा कि मैंने गुरु किया है, लेकिन ऐसा ज्ञान तो मेरे गुरुजी ने नहीं दिया है। मैंने स्पष्ट भाषा में कह दिया, तेरा गुरु पाखंडी है। चाणक्य पंडित ने कहा है, जो स्पष्ट वक्ता होता है वह कपटी नहीं होता है, वह आपको कभी भी गुमराह नहीं करेगा, शास्त्र के अनुसार बोलेगा। आरंभ में शायद आपको अच्छा नहीं लगे, फिर भी आपके लिए वो लाभदायक है। फिर है योग का जो प्रशिक्षण है, शारीरिक व्यायाम के रूप में देना, न कि आध्यात्मिक प्रगति में मदद रूप होने के लिए। वास्तविक योग का अर्थ है जोड़ना, वियोग का अर्थ है बिछोड़ना, ऐसे योग का अर्थ है जोड़ना। हमारे संबंध को भगवान से जोड़ने की पद्धति को वास्तविक योग कहते हैं। लेकिन पाखंडी साधु इस योग का प्रशिक्षण मात्र शारीरिक व्यायाम के रूप में देते हैं। योग से हमारी चेतना को ऊपर उठाने के लिए नहीं देते हैं। फिर है अपने शिष्य को भौतिक प्रगति में उत्साही करना। गुरु शिष्यों से कहता है, खूब प्रगति करो, खूब खूब धन कमाओ, खूब धन कमाओ। अरे गुरुदेव, प्रगति कहाँ करेगा बेचारा, आठ घंटे से बारह घंटे तो नौकरी करता है, अब चौबीस घंटा नौकरी करवाना है।
फिर है अपने शिष्य को इंद्रिय भोग करने के लिए उत्साहित करता है। ढोंगी गुरु अपने शिष्यों को कहता है कि आप खूब इंद्रिय भोग करो, पाप की कोई चिंता मत करो, मैं बैठा हूं ना, तेरा सब पाप हर लूंगा। जैसे रजनीश ओशो का कहना है कि आप इतना इंद्रिय भोग करो कि आप उसमें से ऊब जाए, और जब आपको इंद्रिय भोग से नफरत हो जाए तब आपको अपने आप इंद्रिय भोग छूट जाएगा। उसका ऐसा कहना है रजनीश ओशो का। लेकिन शास्त्रों का कहना है कि हम करोड़ों जन्मों से इंद्रिय भोग करते आ रहे हैं, फिर भी हम नहीं उबे। ये विचारधारा गलत है। एक बार मैं 2001 में गुजरात में एक गांव में प्रवचन देने के लिए जा रहा था। रास्ते पर बड़ी भीड़ जमी थी। मैंने पूछा, ये भीड़ कैसी है भाई? एक व्यक्ति ने कहा, स्वामी जी पोल्ट्री फार्म का उद्घाटन करने के लिए एक स्वामी जी आए हैं। मैं मन में सोचा, यार ये स्वामी जी अगले जन्म में मुर्गा बन जाएगा। हाँ, ये तो पाप है। साधु को ऐसे कार्यों करने के लिए अपने शिष्यों को उत्साहित नहीं करना चाहिए। आज पोल्ट्री फार्म का ओपनिंग किया है, कल जाकर बियर बार का ओपनिंग करेगा। यह कार्य शास्त्र के अनुसार नहीं है। जो सच्चा गुरु होता है वह ऐसा नहीं करता है। फिर है अपने शिष्यों को भौतिक आशीर्वाद देना। एक बार एक व्यक्ति मुझे मिला, उसने कहा मैं एक बापू के पास गया, बापू ने थप्पा मारा पीछे, जिसके कारण मुझे अमेरिका का वीजा मिल गया। वह बापू की कृपा से अब माला माल है। वो बोलता है मैं माला माल हूं। शास्त्र के अनुसार भौतिक प्रकृति करने का अर्थ है जन्म मृत्यु के बंधन को बढ़ावा देना। ऐसा आशीर्वाद बंधन का कारण है। कई बार बापू भौतिक आशीर्वाद देते हैं, बेटा सुखी रहो। लेकिन भगवान कृष्ण भगवत गीता में कहते हैं कि यह जगत है वो दुखों से भरा हुआ है, इसमें से बाहर निकलो। लेकिन ढोंगी गुरु कहता है कि इस जगत में सुख से रहो। यह तो ऐसा आशीर्वाद है जैसे कोई व्यक्ति जेल में रहता है तो कोई साधु उसको आशीर्वाद देता, देता है, बेटा जेल में सुखी से रहो। लेकिन जेल में कोई सुख से नहीं रह सकता। ऐसे ही भौतिक जगत में कोई भी व्यक्ति सुख से नहीं रह सकता। ऐसा लग रहा है कि जो गुरु ऐसा भौतिक आशीर्वाद देता है वह अपने आप को भगवान कृष्ण से शक्तिशाली समझता है, क्योंकि भगवान कृष्ण ने इस जगत को दुखमय बनाया है और बापू अपने आशीर्वाद से उसको सुखमय बनाना चाहता है। लेकिन वास्तव में जो सच्चा गुरु होता है वो भौतिक आशीर्वाद नहीं देता है, नहीं देता है, बल्कि आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए आशीर्वाद देते हैं।
फिर है शास्त्रों के अनुसार गुरु का आचरण न करना। जो गुरु शास्त्रों के अनुसार गुरु का आचरण नहीं करता है तो वह भी पाखंडी गुरु है।